हेलो देयर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान आप सबका स्वागत करता हूँ अड्डा 24/7 के चैनल NDA Adda247 पर। और आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा हॉट टॉपिक है, क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं pervez musharraf के बारे में। और pervez musharraf की सारी की सारी जानकारी, उनके पूरे पॉलिटिकल लाइफ को हम लोग देखने वाले हैं। और हम लोग जा-, करने जा रहे हैं स्टार्ट ये वीडियो। तो स्टार्ट करते हैं एक शायरी से जो इनकी लाइफ से या किसी भी डिक्टेटर की लाइफ से कनेक्टेड हमेशा होती है। तो वो शायरी कुछ इस तरीके है, तरीके से है कि हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, ज़मीं खा गई नौजवां कैसे कैसे। तो अल्टीमेट रियलिटी ये है कि तुम कितने भी बड़े डिक्टेटर हो, कितने भी बड़े तुम राजा हो, कितना भी तुमने अपनी मनमानी मानी करी हो लाइफ में, लेकिन रियलिटी ये है कि अल्टीमेटली डेथ आपको जो है वो खा जाएगी। कुछ इसी तरीके से हुआ है pervez musharraf के साथ। तो पर देखते हैं pervez musharraf के बारे में कुछ जानकारी। तो आइए, तो सबसे पहली चीज़ यही वो शख्सियत है जिनके बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इंडिया के साथ इनके रिलेशंस कैसे रहे, प्लस हम लोग देखेंगे इनका बर्थ कहाँ से हुआ, एजुकेशन कहाँ से हुआ, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हम लोग देखने वाले हैं कि जितने भी टेरर अटैक्स इंडिया में हुए थे इनके टाइम पीरियड में, क्या इनका हाथ उसमें था या नहीं था, और इंडिया के लिए कुछ, कश्मीर के लिए कुछ सॉल्यूशंस वगैरह ये भी वो भी लेकर आए थे ये, तो उन सब के बारे में हम लोग डील करेंगे इस वीडियो में। तो आइए जल्दी से बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं हम लोग स्टार्ट। तो pervez musharraf के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो ये बता रहा है, ये बता रहा है कि general Pervez Musharraf was a Pakistani military officer. सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला पॉइंट ही हमें क्या बता रहा है कि ये हल्का फुल्का बंदा तो नहीं है, ये पाकिस्तानी मिलिट्री ऑफिसर था एंड पॉलिटिशियन, और पॉलिटिशियन भी था, who became the 10th president of Pakistan after the military takeover of the government in 1999, जो कि 10th president बना था पाकिस्तान का, और 10th पे-, अ, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बना था 1999 में, और इसने कूप किया था। और कूप का मतलब होता है क्या कि सरकार को हटाकर खुद की सरकार बना लेना, डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिकली नहीं बल्कि मनमानी से। तो nawaz sharif को हटाकर ये बन गए थे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, उससे पहले क्या थे, ये बोल रहा है कि he served as the 10th chairman of joint chiefs of staff committee. तो joint chief of staff committee के ये 10th chairman भी रह चुके थे इससे पहले। Plus And the seventh chief of army staff from 1998 से 2007 तक। तो seventh chief of army staff भी जो है ये रह चुके थे pervez musharraf. आइए इनके बारे में कुछ और जानकारी लेते हैं हम लोग। तो यहाँ से इतना तो पता चल रहा है कि हल्का फुल्का बंदा नहीं था, ये बंदा स्टेजेस में बड़ा होता चला गया और बाद में इतना बड़ा हो जाएगा कि पूरी की पूरी एंटायर pakistan का कंट्रोल अपने अंदर में ले लेगा। नेक्स्ट चीज क्या है इनके बारे में, तो नेक्स्ट चीज कुछ इस तरीके से है। आप इनका एज ए मिलिट्री जनरल का फोटो भी देख सकते हो कि ये एज ए मिलिट्री जनरल कैसे दिख रहे थे। तो he was born in Delhi. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए ये है कि ये जो शख्सियत है जो आगे जाकर pakistan का प्रेसिडेंट बन रहा है, इनका जो जन्म हुआ था वो न्यू दिल्ली में हुआ था। तो दिल्ली की पैदा, दिल्ली में पैदा हुए थे ये, और ब्रिटिश राज के टाइम पीरियड में पैदा हुए थे, मतलब 1947 से पहले पैदा हुए हैं। इसका मतलब 1943 का इनका बर्थ है। 1943 से लेकर 2023 तक इनका टाइम पीरियड रहेगा, तो 80 इयर्स तक ये रहेंगे जिंदा। और रिसेंटली इनकी डेथ हो गई है और इसी वजह से ये टॉपिक हमारे करंट अफेयर्स वाले में है। नेक्स्ट चीज क्या है, but he was raised in Karachi and Istanbul. लेकिन ये जो ग्रो अप हुए वो बड़े कहाँ पर हुए, ग्रो अप कहाँ पर हुए, तो ये बड़े हुए या ग्रो अप हुए थे कराची में, इस्तानबुल में। ठीक है, तो कराची तो है pakistan में और इस्तानबुल जो है वो टर्की में है। तो दो अलग-अलग जगह पर ये बड़े हुए हैं और वहां से इन, इन्होंने स्टडीज वगैरह करी है। ही स्टडीड मैथमेटिक्स, तो मैथमेटिक्स पढ़ते थे ये at Forman Christian College in Lahore, तो लाहौर से पढ़ाई हुई है इनके। And was also educated at the Royal College of Defence Studies जो कि लंदन में है, तो लंदन से भी पढ़ाई हुई है इनकी और लाहौर से भी पढ़ाई हुई है। तो दो बड़ी-बड़ी जगहों से इन्होंने अपनी तालीम हासिल करी है। नेक्स्ट चीज इनके बारे में है कि Musharraf entered the entered the Pakistan Military Academy 1961। तो 1961 से ये घुस चुके हैं किसमें, आर्मी में। तो pakistan मिलिट्री एकेडमी 1961 से उसमें एंटर हो चुके हैं and was commissioned into the artillery regiment of the Pakistan Army 1964। और 1964 में आर्टिलरी रेजिमेंट में इनको लिया गया था। तो 1961 में, मतलब इंडो पाक वॉर के 4 साल पहले इनकी एंट्री हो जाती है pakistan आर्मी में और pakistan मिलिट्री एकेडमी में, और उसमें भी किसमें, आर्टिलरी रेजिमेंट में इनकी एंट्री हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इनके बारे में हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है। तो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन हमारे पास इनके बारे में है कि Musharraf saw action during the Indo Pakistan war. जो इंडो pakistan वॉर हुआ था 1965, तो उसमें भी इन्होंने लड़ाई करी थी अगेंस्ट इंडिया। ठीक है, तो हमारे खिलाफ लड़ाई करने वाला ये वाला बंदा है जो कि आगे जाके 1965 के बाद लगभग 30-35 साल बाद ये आगे जाके प्रेसिडेंट बनने वाला है pakistan का।
नेक्स्ट चीज क्या बोल रहा है, एज ए सेकेंड लेफ्टिनेंट या सेकेंड लेफ्टिनेंट की तरह इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक पाकिस्तान, पाकिस्तान Indo, Indo पाकिस्तान, Indo Pak war में जो है वो हिस्सा लिया था। आगे क्या बोल रहा है, by the 1980s he was commanding an artillery brigade, और 1980 आते आते ये ब्रिगेडियर बन गए थे अपने आर्टिलरी के, ठीक है। तो इसका मतलब 1961 में तो इनकी एंट्री हो जाती है आर्टिलरी में, और 1980 आते आते ये आर्टिलरी के ब्रिगेड बन चुके हैं, ब्रिगेड संभालने लगे, कमांड करने लगे, ब्रिगेडियर बन गए। In the 1990s Musharraf was promoted to major general. जैसे ही 1990 आता है, 1990s का दशक आता है, तो इनको प्रमोट किया जाता है as a major general and assigned an infantry division, और इनको एक इन्फेंट्री डिवीजन दिया जाता है जो जिसके, जिसके ऊपर पूरी तरीके से कंट्रोल जो है वो सिर्फ और सिर्फ pervez musharraf का रहेगा। And later commanded the special services group, और बाद में इन्होंने कमांड किया स्पेशल सर्विसेज ग्रुप को भी। Soon after he also served as deputy military secretary. इसके बाद डिप्यूटी मिलिट्री सेक्रेटरी का भी इन्होंने काम किया है, and director general of military operations, और मिलिट्री ऑपरेशंस के डायरेक्टर जनरल भी ये रह चुके थे। He played an active role in the Afghan civil war. तो अफगान सिविल वॉर जो हुआ था उसमें भी इनका जो है बहुत ज्यादा एक्टिव रोल रहा था, और इन्होंने एनकरेज किया था Pakistani support for the Taliban, और इन्होंने उस टाइम पीरियड में तालिबान का किया था सपोर्ट। तो अफगानिस्तान सिविल वॉर के टाइम पीरियड में इन्होंने सपोर्ट किया था तालिबान का, ठीक है। तो ये इनके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। बाद में हमें ये पता लग रहा है कि ये बंदा स्टेजेस में कैसे बढ़ता चला गया और कैसे ये 1990s आते आते बहुत पावरफुल बंदा बन चुका था पाकिस्तानी मिलिट्री का। आइए देखते हैं आगे हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है इसके रिगार्डिंग। आगे ये बता रहे हैं कि Musharraf became the head of armed forces. अब आर्म्ड फोर्सेस मतलब आर्मी के ये बन गए थे हेड इन 1998। 1998 में, 1998 आते आते ये आर्म फोर्सेस के या फिर आर्मी के बन गए head when he was promoted to 4 star general, और 4 स्टार जनरल बन चुके थे, जैसे कि हमें इस तस्वीर में, इस फोटो में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो 4 स्टार जनरल बन गए थे ये। और ये जो शख्सियत है ये तो pervez musharraf है, ये जो बंदा है ये nawaz sharif है, जो उस टाइम पीरियड में प्राइम मिनिस्टर ऑफ pakistan था। तो He was promoted to 4-star general by Prime Minister Nawaz Sharif. He led the Kargil infiltration that, that brought India and Pakistan to war in 1999. अब इन्होंने क्या किया, इसने जिसका नाम pervez musharraf है, pervez musharraf ने कारगिल इन्फिल्ट्रेशन किया, कारगिल में मिलिटेंट्स को भिजवा दिया और बिना गवर्नमेंट की परमिशन लिए, ठीक है। तो क्योंकि फुल्ली डेमोक्रेसी कभी आई ही नहीं है pakistan में, हमेशा से वहाँ पर, अ, पॉलिटिक्स को लेकर, प्राइम मिनिस्टर को लेकर, प्रेसिडेंट को लेकर लड़ाई ही रहती है, और आज भी उनकी सिचुएशन कुछ इसी तरीके से है।
बहुत बार ऐसा हुआ है कि सरकार गिरी है, बार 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 चेंज करना पड़ रहा है इनको, ठीक है। इमरान खान की सरकार थोड़े दिन पहले गिरी थी, तो हम लोगों को पाकिस्तान की सिचुएशन बहुत ज़्यादा चेंज अभी भी नहीं हुई है, जैसे पहले थी वैसे ही चल रही है। After months of contentious relations between Sharif and Musharraf, तो क्योंकि इसने कारगिल इन्फिल्ट्रेशन करवाया था, तो nawaz sharif जो कि प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम पीरियड में, तो इनके और pervez musharraf के बीच में तू तू मैं मैं बहुत ज़्यादा होने लग गई थी। Sharif unsuccessfully attempted to remove Musharraf as the army's leader. तो nawaz sharif ने क्या करा, nawaz sharif ने अपने प्राइम मिनिस्टर की पावर यूज करते हुए निकाल दिया था पोस्ट से किसको, pervez musharraf को। लेकिन इस चीज़ में ये सक्सेसफुल नहीं रहा, और सक्सेसफुल इस वजह से नहीं रहा क्योंकि 1998 आते आते pervez musharraf बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गया था कि जै-, क्योंकि जैसे कि हम लोगों ने देखा 1961 से ये मिलिट्री में है और स्टेजेस में बड़ा होता जा रहा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता जा रहा है, और इसी वजह से अब पाँच साल के लिए आए हुए एक प्राइम मिनिस्टर की बात ये मिलिट्री ऑफिसर मानने को रेडी नहीं होगा। In retaliation the army staged a coup in 1999। अब क्योंकि pervez musharraf को निकाल दिया था, और pervez musharraf हम सबको पता है कि हेड था पाकिस्तानी आर्मी का, आर्म फोर्सेस का, तो क्योंकि इसको हटा दिया गया था तो पाकिस्तानी आर्मी ने रिटेलिएट करने के लिए क्या करा, कूप करा 1999 में। और कूप का मतलब क्या है, nawaz sharif की, nawaz sharif की पोजीशन को और गवर्नमेंट को हटा दिया और पूरा के पूरा पाकिस्तान ले लिया अपने खुद के कंट्रोल में, which allowed Musharraf to take over Pakistan as president in 2001। और क्योंकि ये हुआ तो 1999 में ये चीज़ें हो रही और 2001 में pervez musharraf बन जाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। तो हम लोग ये देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो है कैसे, कैसे मिलिट्री के जोर पे पावर अपने हाथ में छीनी जा रही है, ये बिल्कुल भी डेमोक्रेटिक वे तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट चीज क्या बोल रही है, he subsequently placed Sharif under strict house arrest. और इसने nawaz sharif के साथ क्या किया, nawaz sharif के साथ, nawaz sharif को इसने डाल दिया हाउस अरेस्ट में, ठीक है। House arrest before launching official criminal proceedings against him. तो nawaz sharif के साथ इसने बहुत बुरा किया, nawaz sharif को एक तो इसने हाउस अरेस्ट करा और फिर बहुत सारे केसेस इसके अगेंस्ट में प्रोसीड किए, और वो भी केसेस सिविल केसेस नहीं, क्रिमिनल केसेस nawaz sharif के अगेंस्ट में स्टार्ट करवाए, क्योंकि अब सारी की सारी पावर मिलिट्री एंड डेमोक्रेटिक दोनों के दोनों पावर्स जो है, मिलिट्री पावर्स भी और कौन सी पॉलिटिकल पावर्स भी, दोनों की दोनों क्योंकि अब pervez musharraf के हाथ में आ गई थी, तो इस वजह से pervez musharraf ने <coughs> pervez musharraf ने nawaz sharif को हाउस अरेस्ट भी करवाया और इसके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी जो है वो भी चलाई। नेक्स्ट चीज देखते हैं हम लोग क्या है। नेक्स्ट चीज हमें ये बता रहा है कि एलिगेशंस, pervez musharraf पर क्या-क्या एलिगेशंस लगते हैं और किन-किन चीज़ों के लिए इनको जिम्मेदार सम-, समझा जाता है, वो सारी की सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये कह रहा है कि he was alleged to have brought false cases, false cases against entire Pakistani political leadership. तो सबसे पहला एलिगेशन जो लगता है pervez musharraf पे वो ये है कि पाकिस्तानी पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर गलत झूठे केसेस जो है इन्होंने दर्ज करवाए थे। क्यों? क्योंकि भाई इनको पता है कि ये एक मिलिट्री ऑफिशियल है और धोखे से पावर हाथ में ली है, तो जितने भी एक्टिविस्ट्स हैं उनको प्लस पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर फॉल्स केसेस लगा लगा कर उनको जेल में बिठा देता था ये, ठीक है, इंक्लूडिंग बेनजीर भुट्टो। बेनजीर भुट्टो जो है वो जुल्फिकार भुट्टो की बेटी है और बेनजीर भुट्टो जो है उनके खिलाफ भी इन्होंने क्या करे थे, झूठे केसेस जो है दर्ज करवाए थे। प्लस जो इनका एनकाउंटर हुआ था बेनजीर भुट्टो का, उसमें भी माना जाता है कि pervez musharraf का पूरा पूरा हाथ था। nawaz sharif एंड इमरान खान, तो nawaz sharif, इमरान खान और बेनजीर भुट्टो तीनों के खिलाफ झूठे केसेस दर्ज जो है इन्होंने करवाए थे। And to have unconstitutionally dismissed the chief justice of Pakistan Iftikhar Chaudhry and about hundred जजेस। और इन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनली, है ना, हम सबको पता है कि किसी भी जज को उसके पोजीशन से हटाने के लिए पूरा के पूरा इम्पीचमेंट प्रोसेस चलता है, चाहे वो कोई भी डेमोक्रेटिकल, डेमोक्रेटिक कंट्री हो। लेकिन पाकिस्तान में हुआ क्या, क्योंकि डेमोक्रेसी बची ही नहीं थी, क्योंकि pervez musharraf ने कूप करके मिलिट्री के दम पे क्या किया था, पावर अपने हाथ में ली थी। और इसी वजह से, इसी वजह से इसने क्या किया, इसने जैसे ही, अ, प्रेसिडेंट बना तो सबसे पहली चीज इसने पॉलिटिकल लीडर्स जितने भी थे इंक्लूडिंग बेनजीर भुट्टो, इमरान खान और nawaz sharif, इन सब के ऊपर केस तो झूठे दर्ज किए, लेकिन क्योंकि इसको पता था कि ये जो जजेस है ये लोग सच्चाई का साथ देंगे और ये लोग क्या करेंगे, इनको सजा नहीं होने देंगे, तो इसने फटक फटक से इन सबको भी इनके पोजीशन से हटाया और लगभग हंड्रेड जजेस जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनली उनकी जो पोजीशन है उनको छीन लिया, including the chief justice of Pakistan जिनका नाम था इफ्तिखार चौधरी। तो इन सबको अपनी पोजीशन से हटाने का बहुत बड़ा कलेजा इसके पास था। अगर हम सोचें कि क्या ऐसा इंडिया में कभी हो सकता है, तो इंडिया में ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि इंडिया में जुडिशरी जो है बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट है, एक्टिविस्ट बहुत ज़्यादा है। उसी तरीके से उधर भी होंगे, लेकिन, लेकिन India is the largest democracy of the world. तो इंडिया के कंपैरिजन में, अ, पाकिस्तान के कंपैरिजन में इंडिया बहुत ज़्यादा बेटर और बहुत अच्छे से काम करने वाला देश है। जुडिशरी कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है और कोई बंदा अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से ना तो कूप कर सकता है इंडिया में और ना ही किसी सिटिंग जज को बिना इम्पीचमेंट के निकाल सकता है। नेक्स्ट चीज देखते हैं क्या होता है इसमें। तो नेक्स्ट चीज ये हमें बता रहा है कि अदर एलिगेशंस के बारे में बता रहा है। पहला एलिगेशन तो देख लिया हम लोगों ने कि फॉल्स केसेस लगा दिया और जजेस वगैरह को अपनी पोजीशन से हटा दिया। नेक्स्ट एलिगेशन है Musharraf orchestrated the disappearance of hundreds of activist and fighters. बहुत सारे एक्टिविस्ट और बहुत सारे फाइटर्स को डिसअपियर करवा दिया, गायब करवा दिया। ठीक है, कौन से कौन से फाइटर्स थे? ये बोल रहा है कि he killed Baloch leader Akbar Bugti. ठीक है, ये जो भाई साहब हम हमें दिख रहे हैं यहाँ पर, इनका नाम है अकबर बुख्ती और अकबर बुख्ती जो है ये बलोचिस्तान के बहुत ही जाने माने लीडर थे। और बलोचिस्तान जैसे कि हमें पता है पाकिस्तान से आज़ादी मांग रहा है, वो अपने आप को पाकिस्तानी नहीं समझते हैं लोग, मोस्ट ऑफ द लोग। बहुत सारे लोग हैं जो अपने आप को बलोची कहते हैं, बहुत सारे पाकिस्तानी कहते हैं, बहुत सारे कहते हैं कि उनको आज़ादी चाहिए, बहुत सारे कहते हैं कि पाकिस्तान में रहना। तो वहाँ पर भी आइडियोलॉजिकल कन्फ्लिक्ट चलता रहता है। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि pervez musharraf का कम्प्लीटली हाथ था इस बंदे को मरवाने में, जो कि बलोचिस्तान का था लीडर और जिसका नाम था अकबर बुख्ती। और अकबर बुख्ती को इन्होंने मरवाया था ड्रोन के थ्रू, ड्रोन के through as part of a brutal crackdown on the insurgent movement in Balochistan. ये क्या बोल रहा है कि बलोचिस्तान में इंसर्जेंट मूवमेंट चल रहा था और इंसर्जेंट मूवमेंट का मतलब बलोचिस्तान वालों ने ठान लिया था कि हम लोग पाकिस्तान से कंप्लीटली अलग हो जाएंगे। तो उस टाइम पीरियड में ड्रोन की मदद से इनको अकबर बुख्ती को मरवा दिया था pervez musharraf ने। नेक्स्ट चीज क्या बोल रहा है, allowed the US to use Pakistani bases to bomb thousands in Pashtun areas during the during the war against terror. तो वॉर अगेंस्ट टेरर जब चल रहा था तो अपने ही कंट्री में अमेरिकन्स को अपने बेस यूज करने देता है कौन, pervez musharraf, और मर मरवाता है किसको, बहुत सारे पश्तूनों को। पश्तून कहते हैं पठानों को, और पठान्स जो है उनका रीजन जो पाकिस्तान में है जहाँ पर ये बहुत ज़्यादा एक्यूमुलेटेड है वो पेशावर और उसके आजू बाजू का एरिया। तो इसने pervez musharraf ने क्या किया, pervez musharraf ने बहुत सारे पाकिस्तानी बेसेस, बहुत सारे पाकिस्तानी बेसेस जो है वो दिए थे किसको, अमेरिकन्स को। अमेरिकन्स को अलाउड कर दिया था बेसेस यूज करने का, और पश्तून एरियाज में वॉर ऑफ टेरर जो है ये इन्होंने चलवाया था। नेक्स्ट चीज जो हम लोगों को देखनी है वो ये है कि conspire to destroy evidence in the Benazir Bhutto assassination trial. ठीक है, ये हम लोग बेनजीर भुट्टो की कार और बेनजीर भुट्टो को देख रहे हैं। तो बेनजीर भुट्टो जो है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लीडर थी, जुल्फिकार भुट्टो की जो है ये बेटी थी, और बेनजीर भुट्टो को इसी कार से आगे जाते हुए असैसिनेट किया गया था और कंप्लीटली इसका एलिगेशन जाता है pervez musharraf पे।
ये बेनज़ीर भुट्टो जो है डेमोक्रेसी को दोबारा से ऑर्गेनाइज करने के लिए, दोबारा से सेटल करवाने के लिए आई थी pakistan में, लेकिन इनका हो जाता है असैसिनेशन। लेकिन he conspired to destroy evidence, जो बेनज़ीर भुट्टो का जो असैसिनेशन केस था उसके जो सबूत थे उसको मिटाने में भी pervez musharraf का भी, मुशर्रफ का हाथ है और he was red handedly captured in it where he was declared a fugitive by the court. और जब पता लगा कि pervez musharraf का जो है इसमें हाथ है तो कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया कि pervez musharraf जो है एक भागा हुआ भगोड़ा क्रिमिनल है। Musharraf defended himself claiming that he had fought corruption and restored grassroots democracy. Pervez Musharraf अपने आप को डिफेंड कैसे करता है? pervez musharraf अपने आप को डिफेंड करता है ये कहकर कि मैंने जो कुछ भी किया वो सारी की सारी चीजें मैंने करी टू फाइट करप्शन, ताकि मैं करप्शन के साथ लड़ सकूँ और ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी जो है वो क्या कर सकूँ, रिस्टोर कर सकूँ। ठीक है, तो उसके अपने पॉइंट से बताने के, लेकिन सच्चाई जो है वो यही है कि हर चीज में अपनी मनमानी pervez musharraf ने चलाई थी। और pervez musharraf जो है ये एक, एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक मास्टरमाइंड था। ठीक है, मिक्स्ड लेगेसी इंडिया में देखते हैं कि इंडिया में pervez musharraf को किस तरीके से देखा जाता था या देखा जाता है आज भी। तो सबसे पहली चीज ये है कि in India he is remembered as the architect of the Kargil war. तो इंडिया में इनको कहा जाता है architect of the Kargil war, मतलब कि कारगिल वॉर जो इनिशिएट हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ उसका जो कारण है वो pervez musharraf है। Who sent Pakistan army, who sent Pakistan army trained militants to capture Indian posts along the line of control in 1998. तो इन, इसने क्या किया था pervez musharraf ने? pervez musharraf ने बहुत सारे मिलिटेंट्स जो कि पाकिस्तानी आर्मी ने ट्रेन किए थे वो भेजे थे कारगिल में, जहां पर इंडियन पोस्ट थे, इंडिया के जो टेंट्स वगैरह लगे हुए थे जिसमें इंडियन सोल्जर्स थे, तो उसके ऊपर कब्जा करने के लिए जिनको भेजा हुआ था। और ये बोला जाता है कि ये कंस्पिरेसी कंप्लीटली सिर्फ एक ही बंदे की थी जिसका नाम था pervez musharraf. हे अच्छा, ये कारगिल जो है लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास है, तो वही ये बता रहा है। He is also remembered for Musharraf formula. इसको जाना जाता है मुशर्रफ फार्मूला के लिए, और मुशर्रफ फार्मूला जो है वो कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर के लिए जो है वो लेकर आया था Pervez Musharraf. That he claim to have propose to talks with prime minister Manmohan Singh. जैसे कि हमें फोटो में दिख रहा है कि मनमोहन सिंह के साथ pervez musharraf की कई बार मुलाकात हुई है, और pervez musharraf का ये कहना था कि ऑफिशियली तो नहीं लेकिन अनऑफिशियली इसने मुशर्रफ फार्मूला जो है वो मनमोहन सिंह को बताया है। और इसके अकॉर्डिंग क्या था, इसके अकॉर्डिंग देखते हैं क्या था। The plan involve working towards a non territorial resolution. और इस प्लान में क्या था, इस प्लान में ये कह रहा है कि नॉन टेरिटोरियल रेजोल्यूशन था, मतलब कि ज़मीन जो है वो जितनी जिनके पास है वो उतनी वहीं पर रहेगी, लेकिन which would allow greater movement across the LOC। लेकिन पाकिस्तान वाला पीओके और इंडिया वाला आईओसी, ठीक है, तो इन दोनों, दो इंडिया वाला जम्मू एंड कश्मीर और पाकिस्तान वाला कश्मीर, उसमें मूवमेंट को अलाउड कर देंगे ताकि कश्मीर जो है उसको अपनी यूनिटी फील हो सके। तो ये जो है मुशर्रफ फार्मूला था, लेकिन ये मुशर्रफ फार्मूला जो है वो दोनों के दोनों गवर्नमेंट्स ने कभी भी आगे नहीं बढ़ाया, but it was not carried forward by the subsequent governments. तो मुशर्रफ फार्मूला के लिए भी जाना जाता है किसको, pervez musharraf को। नेक्स्ट चीज जो हमें ये बता रहा है वो ये है कि कंप्लिसिट इन टेरर, ठीक है, टेरर में pervez musharraf का कितना हाथ था तो वो हम लोग देखने जा रहे हैं। तो टेरर की अगर बात करें तो Musharraf was, was also seen as the man in charge of Pakistan who turned a blind eye through a series of major terror attacks in India carried out by Jaish-e-Mohammed and Lashkar-e-Taiba. ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है कि pervez musharraf जो है ये एक ऐसा बंदा था जिसने दो बड़े-बड़े मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद, जैश मोहम्मद जो है इनके जितने भी अटैक्स वगैरह है इन, इनको सपोर्ट भी किया, प्लस, प्लस ये जो भी हरकतें करते थे तो इसने क्या कर लिया, कंप्लीटली अपने आप को ब्लाइंड फोल्ड कर दिया और ये बताया कि मुझे तो नहीं पता कि ये कौन लोग हैं। लेकिन माना जाता है कि इनको कंप्लीटली जो सपोर्ट था लश्कर तैयबा को और जैश मोहम्मद को, ये कंप्लीटली दिया गया था pervez musharraf की तरफ से। They include the hijacking of IC 814 in 1999। तो हम सबको पता है कि ये एक, अ, एरोप्लेन था जो कि काठमांडू से लेकर, काठमांडू नेपाल से लेकर जा रहा था दिल्ली की तरफ, लेकिन इसको हाईजैक कर लिया गया था और इसको हाईजैक करके बहुत सारी जगहों पर घुमाया गया था, इंक्लूडिंग अमृतसर, अमृतसर में घुमाया गया था इसको, इनको न्यू दिल्ली में घुमाया गया था, इसको घुमाया गया था लाहौर और इसको घुमाया गया था दुबई, और फिर इसको ले गया, ले गया थे फाइनली कंधार जो कि अफगानिस्तान। तो ये सब, इन सब में हेल्प जो करी है वो pervez musharraf ने पूरी पूरी करी है। इसके साथ साथ पार्लियामेंट अटैक जो हुआ था 2000 में, ये तो 1999 में हुआ था हाईजैकिंग ऑफ आईसी एरोप्लेन, लेकिन पार्लियामेंट के ऊपर जो अटैक हुआ था और जो बॉम्बिंग हुई थी इंडियन पार्लियामेंट के ऊपर और जम्मू एंड कश्मीर के लेजिस्लेचर के ऊपर जो बॉम्बिंग हुई थी और जो अटैक हुआ था, दोनों के दोनों चीज़ 2000 में हुई थी और इसमें भी pervez musharraf का कंप्लीटली हाथ है।
नेक्स्ट चीज ये क्या बोल रहा है, he had resigned and left his country in August 2008। तो अगस्त 2008 में जब इनके ऊपर बहुत सारे एलिगेशंस लगने लग गए तो इसने क्या किया, अ, pervez musharraf ने ही हैड रिजाइंड, इसने रिजाइन किया, अपनी कंट्री छोड़ दी इन अगस्त 2008। अगस्त 2008 में अपने कंट्री छोड़ के ये भाग गए। A few months before 26/11 Mumbai attacks. और ये जो 26/11 के मुंबई अटैक्स है, जैसे हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये 26/11 के मुंबई अटैक्स है, है ना, जिसमें अजमल कसाब वगैरह को सजा दे दी गई थी इंडिया की तरफ से। और ये जो है, ये है वो, अ, प्लेन हाईजैक जो काठमांडू से लेकर जा रहा था, कहाँ पर, काठमांडू से न्यू दिल्ली आ रहा था, लेकिन इसको हाईजैक कर लिया गया था लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद के ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू। तो he had resigned and left his country before 26/11 Mumbai attacks, but it was during his tenure that the conspiracy would have been planned. तो ये क्या बोल रहा है कि 26/11 का अटैक जो है इसके इन, अ, pakistan छोड़ के जाने के बाद हुए हैं, लेकिन जो इसकी कंस्पिरेसी होगी, जो इसका प्लानिंग वगैरह, प्लानिंग एंड प्लॉटिंग होगा, वो सारा के सारा प्लानिंग एंड प्लॉटिंग करा गया था किसके टाइम पीरियड में, pervez musharraf के टाइम पीरियड में। तो जितने भी टेरर अटैक्स हम लोग देख रहे हैं, चाहे वो लश्कर तैयबा के तरफ से हो या वो जैश ए मोहम्मद की तरफ से हो, चाहे वो, अ, हाईजैकिंग ऑफ आई सी 814 हो, चाहे वो, अ, पार्लियामेंट अटैक हो, चाहे जम्मू एंड कश्मीर के लेजिस्लेचर के ऊपर अटैक हो, चाहे वो 26/11 का अटैक हो, तो सब में हाथ पाया जाता है किसका, pervez musharraf का। नेक्स्ट चीज देखते हैं pervez musharraf की लाइफ की कि और क्या-क्या कांड किया है इन्होंने। तो लास्ट में जैसा कि हम लोगों ने स्टार्ट किया था क्या कि ज़मीं खा गई आसमां कैसे कैसे, तो कितने भी बड़े नामवर हो, कितने भी बड़े स्ट्रॉन्ग पीपल हो, कितना ही डिक्टेटर हो, कितने ही तुम्हारे पास आर्म्स एंड एमुनिशंस, कितनी ही बड़ी आर्मी हो, लेकिन लास्ट में डेथ जो है अल्टीमेटली सबको ओवरकम करती है। उसी तरीके से जो pervez musharraf है वो दुबई में 2016 में, अ, मूव हो गए थे। इन 2018 he was diagnosed with amyloidosis, he was diagnosed with amyloidosis, a rare protein linked disease in London. तो इनको जो है भर्ती कर लिया गया था अमाइलोडाइसिस के लिए, जो कि एक रेयर प्रोटीन लिंक्ड डिजीज है, जो कि नॉन क्यूरेबल है, जो कि नॉन क्यूरेबल है। Plus he passed away in Dubai on fifth February 2023। तो रिसेंटली अभी 5 फरवरी को इनकी हो चुकी है डेथ, और इसी वजह से हम लोग ये वाला पूरा की पूरा टॉपिक पढ़ रहे थे। आशा करता हूँ कि आपको ये टॉपिक जो है वो बेहद पसंद आया होगा, और अगर नहीं आया होगा तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। प्लस अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए या इन्फॉर्मेशन चाहते हैं आप, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Adda247 को देखते रहे। प्लस हमारा VIKRAM Batch 2.0 वो बड़ी जल्दी स्टार्ट होने वाला है NDA के लिए। तो मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि जिसको भी NDA 2023 NDA 1 के लिए प्रिपेयर करना है, वो मेरा कोड, कोड जो है, जो कि Y seven four two S two S है, उसको यूज़ करें और इससे पाए मैक्सिमम डिस्काउंट। और ऐसे ही वीडियोस के लिए देखते रहिए NDA Adda247। तब तक के लिए जय हिंद।